हेलो दोस्तों मैं पपु कुमार आपके अपने यूटूब चैनल टेक्निकल एंड नन टेक्निकल पर स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के इस video मैं आपको डारिक्ट ओनलाइन एस्टार का power diagram और controlling diagram के बारे में बताओंगा तो आएए पहले हम power diagram के बारे में जानते हैं power diagram के लिए हम three phase supply लेते हैं कि उसके बाद एमसी भी लगाते हैं कि एमसी भी के बाद कि कॉंट्रेक्टर लगाते हैं जिसमें three main contact होते हैं और one कि एक जॉरली कॉंट्रेक्ट के लिए यूज होता है जिसमें एक ये one option होता है और दूसरा ए two होता है ए वन पे हम फेज देते हैं और एटो पे न्यूट्रल देते हैं जिसको डिटेल से हम कंट्रोलिंग डाइग्राम में समझेंगे उसके बाद ओबर्लोड रिली लगाते हैं अब तो अब तो अब गए अब तो अब तो अब तो अब उसके बाद अब थ्रीफियज मोटर को सप्लाई दे देते हैं कि अब कंट्रोल डाइग्राम के लिए हम फेश अप्लाई लेते हैं कि उसके बाद एक सिंगल पोल का एमसी भी लगाते हैं कि एमसीवी के बाद कि एस्टोप पूस बटन लगाते हैं जो एंसी होता है जिसे हम एंसी बोलते हैं कि उसके बाद ऑबर्लोड रिले लगाते हैं कि अबर्लोड रिले के बाद कि एस्टार्ट पूस बटन लगाते हैं जिसे एंन नो बोलते हैं और कुछ भी लगाना जिसे सिंगल फेज प्रिमेंटर लगाना है या फिर कोई साज सेंसर हो गयरा लगाना है तो इसके स्रीज में लगा सकते हैं कि अधर कोई से अप्टी डिवाइस यहां पर लगा सकते हैं कि उसके बाद हमने कॉंट्रेक्टर को सप्लाई दे दिया जो आपको पावर डायग्राम में में एवन और एटू टर्मिनल दिखाया था यही दोनों है यहां पर फेज दे दिया हमने और यहां पर न्यूट्रल देदी है गारो डिया आज अगारो रही है कि अब है स्टार्ट पूंच वटन को होडिंग करना परता होल्डिंग क्यों करते हैं क्योंकि जब सप्ला सब्वाय यहां तक तो आर्या सब्वाय है जब हम push button को दबाते हैं start push button को जब दबाएंगे दबाक रखेंगे तब तो supply output contractor को मिलेगी लेकिन जब दबाना छोड़ देंगे तो ये disconnect हो जाएगी इसके लिए हम क्या करते हैं इसको holding करते हैं holding main contractor के main contractor के no से करते हैं main contractor के no से holding कर देते हैं आई अब हम indicator का connection सीखते हैं इसमें तिन indicator लगाते हैं on के लिए दूसरा off के लिए और तिसरा trip के लिए तो on indicator के लिए connection देखते हैं तो हम MCV के output से face supply ले लिए इसके बाद main contractor के no से connect करेंगे इसे main contractor के no से हमने यह on के लिए indicator लगा दिया जो red color का होता है और यहां से neutral supply दे दिया अब off indicator का connection देखते हैं और आफ के लिए हमने यही से फीज supply ले लिए और आफ इंडिकेटर के लिए main contractor का NC यूज़ करते हैं हमने main contractor का NC ले लिए और यहां एक indicator लगा दिया आफ के लिए जो green color का होता है और neutral supply direct connector दिया अब trip का connection देखते हैं trip के लिए भी हमने यहां से फीज supply ले लिया trip के लिए हम overload relay के अन्नो point यूज़ करेंगे overload relay के अन्नो point से supply लेंगे और यहां पर हमने trip के लिए indicator लगा दिया जो yellow color का होता है और हमने यहां से neutral supply दे दिया अब आप चाहते हैं तो इसमें alarm लगा सकते हैं क्यों जब आपका motor trip हो तो आपको पता चल जाए आप कहीं भी रहें तो आपको alarm बज़े का तो पता चल जाएगा तो इसके लिए हमने यहां से फेज supply लिया और overload relay overload relay के अन्नो point से connect करेंगे और हमने यहां पर एक hotel लगा दिया और यहां से neutral supply दे दिया मुझे उमीद है कि आप direct online starter के power diagram और control wiring को समझ गया हूं थैंक्स फर वाचिं दिस वीडियो